Hello everyone guys, welcome to my channel. आज जो हम रेसिपी बनाने वाले हैं वो सर्दी में बहुत जल्दी भी बनेगी और बहुत अच्छी है। अभी देखिए बहुत ठंडी पड़ रही है तो इस टाइम पे हम बनाएंगे bhujiya, वो भी ग्रेवी वाली जो bhujiya बनती है ना, बहुत जल्दी बन जाएगी। तो इसको आप एक बार देखिए, सूखी bhujiya तो आपने बहुत बनाई हो, मैंने भी रेसिपी डाली हुई है तो उनको भी ट्राई कीजिए और ये रेसिपी भी आप बना के देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैं बना रही हूँ छः अंडे से bhujiya. तो इनको क्या है, सिंपली पहले हमें जो कच्चे अंडे को फोड़ लेना है और इसको हमें थोड़ा सा नमक डाल के फेंट लेना है। तो हम क्या करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे अभी, और बाकी का नमक हम बाद में डालेंगे। तो थोड़ा सा नमक डाल के इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे, तो इससे ये अच्छे से फिट जाए। उसके बाद हम लेंगे एक पैन, तवा, जिसमें भी कढ़ाई है, जिसमें भी बनाना चाहते हो वो लीजिए। उसमें घी डालिए, घी नहीं डालना तो आप ऑयल जो यूज करते हो उसमें बना लीजिए, अगर घी डालोगे तो और भी अच्छा टेस्ट बढ़ के आएगा। तो हम क्या करेंगे, पहले हम एक पैन में घी डाल देंगे। घी इतना डालना है कि जो हम ये egg हैं इसमें हम पलट सकें। तो ये आमलेट जैसे जो बनाते हैं ना, वैसे ही बनाना। तो इसको हम पूरा आमलेट नहीं बनाएंगे, इसको छो थोड़ा सा जब ये नीचे से पकने लगे ना, फिर इसको ऐसे करके हम पलटते जाएंगे, जिससे कि ये अच्छे से चारों तरफ से पक जाए। तो बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस हाँ जैसे bhujiya टाइप की होती है बिल्कुल वैसे ही कर लेंगे। तो ये अंडा है जो हमारा ये पक जाएगा। इसको मैं ऐसे ही कर रही हूँ जिससे कि ये मुझे बाद में तोड़ना ना पड़े। आप चाहो तो इसको पहले आमलेट जैसा बना लीजिए प्लेन, और फिर उसके बाद तोड़िए। तो बाकी ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। देखिए साथ में दोनों काम होते जा रहे हैं, सब अच्छे से पकता भी जा रहा है और साथ में ये टूट भी जाएगा। तो हमारा वो तैयार हो चुकी है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस, आप जिस पैन या कढ़ाई जिसमें भी आप करना चाहते हो उसमें लीजिए ऑयल। तो भी ये मैंने सरसों का तेल लिया, जब वो अच्छे से गर्म हो जाए तो कुछ खड़े मसाले जैसे कि मैंने तेज़ पत्ता डाल दिया, दालचीनी और बड़ी इलायची और डाल दिए ये छोटी इलायची और थोड़ा सा जीरा डाल दिया। इतना ही डाल रही हूँ इसमें खड़े मसाले। आप चाहो तो और भी ऐड कर सकते हो, नहीं भी डालना तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अगर डालोगे तो भी जो आएंगे ना टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। जब मसाले अच्छे से भुन जाएँ तो उसमें देखिए प्याज, तो ये मैंने जो है वो छोटी छोटी चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए। आप दो अगर बड़ी प्याज ले रहे हो तो दो बड़ी सी प्याज डालिए, क्योंकि प्याज इसमें अच्छी से पड़ेगी। तो प्याज आप अच्छे से डालिए। और ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच मैंने भर के, बड़ी चम्मच भर के डाल दिया है। आपको नहीं ऐसे डालना है तो आप इसको ग्रेट करके कद्दूकस करके भी डाल सकती है, बिल्कुल छोटे छोटे चॉप करके डाल दीजिए। इसको हम पीस नहीं रहे ना प्याज हम ना लहसुन कुछ नहीं पीसना है। और बस इसी में हम डाल देंगे दो तीन हरी मिर्च कट करके। तो ये जो बीच बीच में हरी मिर्च पड़ती है ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब ये थोड़ा भुन जाए मसाले अच्छे से तो फिर हम डाल देंगे दो चम्मच धनिया और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, और थोड़ा सा आप चाहो तो इसमें कश्मीरी मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हो। ये कलर के लिए डालना है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। ये मसाले हमारे प्याज के साथ अच्छे से भुंज भी गए और जो थोड़ा बहुत रहे वो टमाटर के साथ भुन जाएंगे। तो देखिए हमने टमाटर डाल दिए, तो हमने क्या किया, दो टमाटर बड़े बड़े हमने ऐसे ही कट कर लिए थे और दो टमाटर को हमने पीस लिया है। तो ये दोनों मिक्स करके ही डालेंगे और साथ में ही इसको पका देंगे। कोई ऐसा नहीं कि पहले उनको पकाना है। जैसे ही आपने कटे हुए टमाटर डाल दिए उसी के साथ ये प्यूरी डाल दी टमाटर की और साथ में डाल दी हमने नमक। नमक से क्या होगा, ये पानी के साथ टमाटर गल भी जाएंगे और अच्छे से पक जाएंगे। और थोड़ी देर चलाने के बाद हमने डाल दी इसमें कस्तूरी मेथी। तो भुंजी हुई तवा में मैंने भूंज ली थी, उसको डाल दिया। आपको अगर भूनना भी नहीं है तो आप डायरेक्ट भी डालिए, मसाले के साथ भूंज भी जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। और बस इसको ढक के स्लो फ्लेम में हम इसको पकने देंगे। तो देखिए इसका प्रोसेस बहुत आसान है, ना इसमें कोई झंझट है ना कुछ है, बस ना कुछ ज़्यादा पीसने ईसने की ज़रूरत है। आप ऐसे ही चाहो तो अगर प्यूरी नहीं डालना तो आप ऐसे भी डाल सकते थे। और जैसे ये हो जाए, थोड़ा मसाले अच्छे से तेल छोड़ दें और टमाटर गल जाएं तो बस उसमें डाल दीजिए गर्म पानी। तो जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से, तो इसमें बहुत पतली ग्रेवी नहीं रखेंगे, थोड़ा सा ही रखेंगे। तो हम बिल्कुल कम नहीं कीजिए, क्योंकि अभी जब हम egg डालेंगे ना तो ये सोख जाएगी। तो इसको ग्रेवी को पहले हमने अच्छे से पका लिया और फिर जो हमने अंडे की वो जो bhujiya सी बनाई थी प्लेन वाली, वो इसमें ऐड कर दी। तो बस थोड़ी देर इसको पकेंगे, जैसे ये थोड़ी देर इसमें फूल जाएगी। देखिए पानी बिल्कुल कम हो गया, तो पानी का आप देख लीजिए अपने हिसाब से आपको कितना डालना है, और उसमें डाल दीजिए धनिया ऊपर से। और बस इसको आप चाहो तो रोटी के साथ या फिर पराठा के साथ या फिर कुछ नहीं ब्रेड के साथ खा सकते, चावल के साथ। ये इस ये bhujiya ना आप किसी भी तरीके से आप खा सकते हैं। तो एक बार इसको भी बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छा वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए।